पापा ये क्या है? इससे क्या होता है?
ये नीम की मुखारी है। इसको जैसे ब्रश करते हैं वैसे करते हैं। कल मैं लेके आया था तो पानी में डाल दिया था। ये नीम का है। देखो मैं इसको कर भी रहा हूँ, यहाँ कहीं रखा था। ये इसको दांत में घिसते हैं, ऐसे जैसे ब्रश घिसते हैं। कैसा होता है ये? मीठा होता है ना?
नहीं कड़ू होता है। पापा इससे क्या फ़ायदा होता है?
इससे ये फ़ायदा होता है, जो चीज़ हमें कष्ट देती है ना, वो निश्चित ही फ़ायदा देती है। जैसे नीम खाने में कड़ू लगती है, लेकिन शरीर के लिए बहुत फ़ायदेमंद है। इसी तरह से करेला खाने में कड़ू लगता है, लेकिन शरीर के लिए काफ़ी फ़ायदेमंद है। मिठाई खाने में मीठी है, लेकिन ज़्यादा खा लोगे तो नुकसानदायक है है ना? उसी तरह से जो आप काम करते हो, मन दो डायरेक्शन में चलता है। मन बोलता है खेलो, कूदो, सो, मिठाई खाओ, करेला मत खाओ। उसमें आराम है, उसको अच्छा लगता है। लेकिन करेला खाओगे तो कड़ू लगेगा, पढ़ाई करोगे तो बोरिंग महसूस होगी, है ना? तो मन क्या बोलता है जिसमें उसको मज़ा आता है, वो काम करने के लिए मन बोलता है। लेकिन यदि आप मन मन के उल्टे काम करोगे, मन के विरोध में काम करोगे, मन बोलेगा मिठाई खाओ, आप मन बोलेगा कि भाई तुम ब्रश करो, मीठा वाला मंजन करो, आप अगर नीम का ये मुखारी करेंगे तो ये ज़्यादा फ़ायदेमंद है उससे, मीठे वाले मंजन से ज़्यादा फ़ायदेमंद है ये नीम का दातून, है ना? ये थोड़ा सा कड़ू ज़रूर लगेगा, थोड़ा सा कष्ट ज़रूर देगा, लेकिन इसके बेनिफिट बहुत हैं, फ़ायदे बहुत हैं। इसी तरह से जीवन में हर काम का अपना एक महत्व होता है। पढ़ाई करने में बोरिंग महसूस होती है और नींद नींद सोने में मज़ा आता है, खेलने में मज़ा आता है। लेकिन यदि आप नींद और खेल को त्याग के अगर पढ़ाई करोगे तो आगे बढ़ पाओगे। इतनी बड़ी भीड़ में क्या सर, सभी लोग प्रधानमंत्री बन जाते हैं?
नहीं।
नहीं बनते ना। जो लोग उस चीज़ को समझ पाते हैं कि नहीं हमें तो सोना नहीं है, हमें तो पढ़ना है, नहीं हमें तो खेलना नहीं है, हमें तो पढ़ना है, नहीं हमें तो अपनी स्किल्स बनानी है, हमें अपनी स्किल्स को आगे बढ़ाना है, उसको और अच्छा करना है, तो वही लोग आगे बढ़ते हैं। वही भीड़ में से कुछ लोग छंट छंटते हैं और कितनी बड़ी भीड़ में से एक प्रधानमंत्री बनता है, कितनी बड़ी भीड़ में से एक कलेक्टर बनता है, कितने लोग परीक्षाएँ देते हैं, लेकिन क्या सबका सिलेक्शन होता है? नहीं, क्योंकि कहीं ना कहीं वो मार खा जाते हैं अपनी सोच से, है ना? अगर दृढ़ विश्वास से, कड़ी मेहनत से, कठोर परिश्रम से किसी चीज़ के पीछे पड़ पड़ा जाए तो वो चीज़ संभव होती है। इस दुनिया में कुछ भी इम्पॉसिबल नहीं है, सब कुछ संभव है।
ठीक है ना? तो समझ में आया इसका क्या महत्व है? इससे बहुत से फ़ायदे होते हैं। पेट साफ़ होता है, दांत में कीटाणु ख़त्म हो जाते हैं, दांत साफ़ होते हैं और बीमारियाँ नहीं आती हैं। और ये स्वाद में कड़ू होता है। इसकी जगह आप मिठाई का मंजन करोगे ना तो वो नुकसानदायक है। ये ज़्यादा फ़ायदेमंद है।